तो अगर हम वो सारे लेटर्स देखें कि दाट एंड्स विट आई तो पहले हम चेक करते हैं मदूबनी में कितने लेटर्स हैं इन में से मतलब 1,2,3,4,5,6,7,8,9 यहां पर हमने आई को फिक्स कर दिया तो अब हमारे पास कितने लेटर्स भचें एट स्पेसेज और एट लेटर्स तो इसको अरेंज करने का वे कितना हो सकते हैं कि फर्स्ट प्लेस में हम आपस एट लेटर की पॉसिबिलिटी है के एक सेवें की थर्ड में सिक्स की फिर यह तीन लेटर्स आगा तो यहां पर 5 पी 4 टी 3 टी टी 2 की 1 रोटल नंबर अफ लेटर्स होगा एट इन्टी 7 इन्टी 6 इन्टी 5 इन्टी 4 इन्टी 3 इन्टी 2 इन्टी 1 तो यह हो जाएगा एट फैक्तोरियल वेज अब हमें वो देखना letters that begin with M and end with I मतला 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 9 letter के space में हमने starting position M को fix कर दिया और ending position I को तो ये दोनों तो fix हो गए अब हमारे पास बागी कितने spaces बचे 7 letters की और ये 7 spaces हो गए ठीक है तो इसका हम ऐसे लिख सकते हैं की 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 मतलब first place में 7 letters की possibility है फिर 6 letters की फिर 5 letters की and so on तो इसमें number of letters हो जाएंगे 7 into 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 that is 7 factorial but हमें क्या चाहिए हमें वो letters चाहिए that do not begin with M but end with I तो हम सारे end हमें जो required है मतला हम total number of जो है जो end कर रहें आई से उसमें से start with M वाले cases को अगर हम subtract कर ले तो हमें required number मिल जाएगा जो होगा 8 factorial minus of 7 factorial 8 factorial को हम लिख सकते हैं 7 into 7 factorial minus of 7 factorial that is 7 factorial कोमनले ले तो 8 minus 1 that is equal to 7 into 7 factorial so this is our answer 7 into 7 factorial that that is equal to 3 5 2 8 0 words so our answer is 3 5 2 8 0